हेलो फ्रेंड तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ आलू के चिप्स की रेसिपी और भी बिल्कुल मार्केट स्टाइल में। तो चलिए फ्रेंड, फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे चार बड़े साइज़ के आलू लिए हैं और आलू हमेशा हमें चिप्स बनाने के लिए बड़े साइज़ के आलू का ही यूज़ करना है। तो अब इस आलू को क्या करना है ना कि अब इस आलू को क्या करना है कि अब इसे हमें छील लेना है। तो छीलने तो चलिए हमने फटाफट से इन आलूओं को हमने छील लिया है और छीलने के बाद ना इसे अच्छी तरह से धो लिया है। अब धोने के बाद अब क्या करना है ना कि एक बड़ा सा बर्तन लेना है, उसमें एक गिलास के बराबर पानी डालना है और आलू लेना है और उसके बाद ना इसे ऐसे करके जैसे चिप्स कट करते हैं ना वैसे चिप्स कट कर लेना है। आप लोग चाहो तो यहाँ पे ना चिप्स कटर का भी यूज कर सकते हो, बट हमने यहाँ पे चाकू का यूज किया है। तो सारे आलू को चिप्स को हमने ऐसे ही कट करके रेडी कर लिया है। बिल्कुल भी पतले पतले से चिप्स बन के रेडी हुए हैं। हमें चिप्स को ज़्यादा मोटा नहीं कट करना है, बिल्कुल पतले कट करना है। तो सारे को कट करके रेडी कर लिया है। तो अब इसे ना हमें एक से दो बार वॉश कर लेना है। तो एक से दो बार वॉश कर लिया है। तो सारे चिप्स को हमने यहाँ पे धो के रेडी कर लिया है। तो रेडी करने के बाद अब क्या करना है ना कि एक बड़ा सा बर्तन लेना है, उसमें दो ग्लास के बराबर पानी डालना है। आप यहाँ पे फिटकरी लेना है और उसको ना इस पानी में डाल देना है। और डालने के बाद ना ये जो आलू है ना, आलू के चिप्स को हमने कट करके रखा था ना, वो लेना है और इससे पानी में डाल देना है। और डालने के बाद ना अब इसे हमें पाँच से छः मिनट के लिए ऐसे छोड़ देना है। तो पाँच से छः मिनट के बाद ना अब हम इस आलू को में से जो हमने जो फिटकरी डाला हुआ था ना, अब उसे हमें निकाल लेना है। और निकालने के बाद ना अब क्या करना है ना कि ये अब आप लोग चाहो ना तो इसे एक बार धो सकते हो। तो चलिए अब इसे एक बार धो लेते हैं इस आलू को। तो इसे एक बार धोने के बाद धो के रेडी कर लिया है इस आलू को। तो अब इसे रख देते हैं साइड में और अब चलते हैं दूसरी तरफ। तो दूसरी तरफ हमने यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन रखा है। यहाँ पे दो बड़े गिलास हमने पानी डाल दिए हैं और उसके बाद ना यहाँ पे थोड़ा सा फिटकरी लेना है और उसे एक से दो बार ऐसे करके घुमा लेना है, ज़्यादा नहीं, बस एक से दो बार ही ऐसे कर लेना है। और करने के बाद ना अब हमने जो आलू को कट करके रखा था ना, अब उसको इस पानी में डालना है। तो सारे चिप्स को हमने यहाँ पे डाल देना है और डालने के बाद ना अब इसे हमें पकने देना है और इसे हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, बस एक उबाल आने देना है और ज़्यादा से ज़्यादा हमें इसे एक से या दो मिनट तक ही पकाना है। तो इससे मैं अच्छी तरह से उबाल आ चुका है तो इसे थोड़ा एक से दो मिनट तक चलाते हुए अच्छी तरह से पका लें।
तो इसे अच्छी तरह से, बिल्कुल ही अच्छी तरह से पक गया है। तो इसे चेक कर लेना है। तो ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है ना तो अब इसे हमें निकाल लेना है। तो सारे चिप्स को चलो निकाल लेते हैं। तो अब इसे एक बड़े से बर्तन में निकाल लेना है और निकालने के बाद ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब इसे रख देते हैं साइड में और अब चलते हैं दूसरी तरफ़। तो दूसरी तरफ़ यहाँ पे हमने एक बेड शीट बिछाया है, उस पर एक एक करके चिप्स को ऐसे करके सजा देना है, मतलब ऐसे करके रखना है। और तो सारे चिप्स को हमने ऐसे सजा दिया है। सजाने के बाद आप चाहो तो इसे फ़ैन के हवा में भी सुखा सकते हो, बट हम इसे ना धूप में सुखाएँगे। तो इसे हम एक पूरे दिन इसे धूप में सुखा लेना है। और सुखा एक से दो दिन, मतलब एक दिन पूरे दिन ये धूप में सूखने के बाद चिप्स बिल्कुल अच्छी तरह से सूख चुका है। तो चलिए फ्रेंड, आप लोगों को ना इसे फ्राई करके भी दिखा देते हैं। तो फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पे एक कढ़ाई रखा है, उसमें ना एक कुकिंग ऑयल डालना है और उसके बाद यहाँ पे थोड़े से चिप्स डालना है और डालने के बाद इसे ऐसे करके फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा चिप्स बिल्कुल भी लाल नहीं पड़ा है क्योंकि हमने यहाँ पे फिटकरी का यूज़ किया था ना, इसलिए इसे बिल्कुल वाइट वाइट चिप्स बन के रेडी हुए हैं। तो पहले बना लिया है, फिर चलो दूसरी बार भी फ्राई करके दिखा देते हैं। तो दूसरी बार भी इसे वही प्रोसेस है, रिपीट करना है, उसमें तेल में डालना है, फ्राई करना है। तो तो बिल्कुल भी हमारे चिप्स मार्केट जैसे परफेक्ट बने हैं। तो फ्राई कर लेना है और फ्राई करने के बाद ना अब इसे हमें निकाल लेना है। तो तो फ्रेंड, अगर आप लोगों को हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन ना आपको मिलती रहे।